हालो करेंड्स मैं हूँ लीला लीला की रसवजी में आप सभी का स्वागत है आज हम स्वागत है। इस तरह save my chiffon हो और सबनान बनाना है तो सबसे पहले हमें तो में से अच्छे पिर च छिल ने हैं वर्ज़ को आटके कॉया लाखते हैंते हूँ किसी ओकाखनी होती हिसी मैं काड़ कुछ सब्समान अब बनाने के लिए क्या शमान लगता हैं, जी मिकाने के लिए यहां पर लेंने हूं, क्रण कहड़े मसालें, भून के लिए लिए बहु अच्छा स्वादात है सब्ची में लशून, अद्रक थीन प्याज है, पीसा वाला, एककटुरी दही है, ज्यादा कहती दही नहीं है, स चार टमाटर है फिसावाला थोड़ी से मेथी है तड़की के लिए चार हरी मीर्च है तड़के के लिए हरी धनिया है तो सबसे पहले हम ले लेंगे जी मिकाल्दा को कि उसमें हम थोड़े सुखे मसाले डालेंगे तो यहां पर मैं डालूंगी आधी छोटी चम्माज सुखी मीर्च लाल माली अल्दी पाउड़ा अधी चम्माज दनिया पाउड़ा अधी चम्माज अलके सनमा एक चम्माज तेल मसालों में अच्छी से इसे मिक्स कर देंगे तो इस तरह से हमें मसाले में अच्छी से मिक्स कर लेना है तो कड़ाई में तेल चड़ा देंगे तो तेल करम हो गई है तो फिर फ्राइ कर लेते हैं एक अक्कर के दिमिकाना को पहले हमें से जिमिकाना को अच्छी से प्राइ कर लेना है ताकि हमारे मूँ में खाने के समयं तुचिदी न हो गई है अच्छी से इसको पकाना है सलने के समय तो अच्छी से फ्राइ हो गई है तो इसके फ्राइ करते ही समय जिमिकान देखो है पकाना है अब देख सकते ही चम्मत में आप काटके देखोगे तो आपकी जिमिकाना जो है अच्छी से यह पक गई है और कट रही है तो इसी तरह द क्लेट है जो बच्छी है इसको भी प्राइकर की निकाल लेते हैं तो यहां पर मैं जिमिकादा को तल के ले ली हूं तो इस तरह से हमको जिमिकादा जो हमारी है अच्छे से पकनी चाहिए इस तरह से पूरी जिमकादा जो हाँ पक गई है तलते समय तो इसी तरह से उपको तरह कि लेना है इसे में डाल देंगे एक चमा जीरा मेथी पसंद नहीं तो इसके भी कर सकते हैं हरी मीट को थोड़ी सी पका लेंगे इसे में डालेंगे प्यास और प्यास को अच्छे जी नहीं रिए जी लागने में अच्छे चाहिए अच्छे पिलके आता है प्यास को अच्छे जी जी नहीं रिए क्षान फिल्से में डालेंगे खड़े मसाले और फड़े मसाल कोई अच्छे जी जी तु wijन में दालेंगे तमाधा और पुष्टी को रखाए लें इसमें डालेंगे में हली पाउडर, जीरा पाउडर एक तोमर, नीज, ये स्वार्म साथ, नमक डालेंगे स्वार्म साथ, पुष्टी से मिस्ट करेंगे और तमाता को मसाले को अच्के से भून गी है, तो देख सकते कड़ाही ठोनने लगी है मसाले, ये तो भी तभी अच्के से भून गई है, तो इसमें डालेंगे दभी, तोल्की पानी डालेंगे, अच्छी डाल आगी है, तो इसमें हम डालेंगे घुलका लखो, तो इसमें डालेंगे अच्छी से मिला देंगे, इसमें डालेंगे गरम मसाला, या तो फिर आप जिका मसाला भी डाल सकते हैं, इसको पकाएंगे। यह दो से तीन मिनट हो गही है। हमारी जीमी कांदा की बहुत ज्वादी सब्जी बन की तयार है। तो देख सकते हैं। बहुत अच्छी सब्जी बनी है। इसमें दाल दंवी दन्यपत्ती इसको मिक्स कर लेते हैं। तो यह सब्जी जो है जरूर ट्राइ करिए देखिए बहुत ज्यादा अच्छी लगती बहुत ज्यादा आपको पसंद आएगी और रेश्पी अच्छी लगते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक करिए सेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए फिर मिलते हैं कि नहीं किसा एफटेकली। जाइब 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 करिए निया थासवा है